देखो मैं यहां की बेटी हूँ, मुझे तो सारा भारत ही बहुत गर्वित हमेशा रहता है, मुझे बहुत ही प्यार लोगों से हमेशा हर जगह से मिला है मैं चाहती हूँ कि जो मंडी की जनता है वो उन लोगों को जबाब दे जिन्होंने मंडी की बेटी बेहन के बारे में इतना अभधर टिपनी की मेरी जो है मेरी आगे क्या इमेज बनेगी क्या परस्नेलिटी बनेगी वो सारी मेरी इज़त जो है वो मंडी के लोगों के हाथ में है चाहे हैं मैं जीत भी जाओं लेकिन फिर भी मैं किस उससे जीती हूँ और अगर मुझे काफी बड़े मार्जिन से जीत मिली तो मेरी एक अलग रुतवा होगा एक अलग पोजिशन होगी मेरी आज जो है हमने अपने कैमपेन का शंकनात किया है और जैसा आप देख सकते हैं कि काफी भीड उमड़ी और काफी लोगों ने अपना समर्थन दिया तो हम बहुत खोखफुल हैं देखो मैं यहां की बेटी हूँ मैं मुझे तो सारा भारत ही बहुत गर्वित हमेशा रहता है मुझे बहुत ही प्यार लोगों से हमेशा हर जगह से मिला है तो इसमें कोई बहुत असमानिया बाद नहीं है कि मुझे लोगों ने यहां इतना प्यार दिया देखे उन से क्या उमीद की जा सकती है जब राहुल गांधी खुद कहते हैं कि मैं उस शक्ति को नश्ट करना चाहता हूँ यह इस तरह किस स्पीचिस कौन हो उनको लिख के देता है इस तरह कि बाते कैसे कर सकते हैं वो एक हिंदू राष्ट्र में तो यह बहुत ही हर्ट करने वाली बाते हैं और हम लोग जो है आप मैं चाहती हूँ कि जो मंडी की जनता है वो उन लोगों को जवाब दे जिन्होंने मंडी की बेटी बेहन के बारे में इतना अभद्र टिपनी की और वो देंगे आप देखेंगे और मेरी बात याद रखेंगे कि उनको यहां से करारा जवाब मिलेगा लेकि बारत की जनता है उनका मुझे हमेशे से आश्रिवाद रहा है लेकिन यह जो कैंडिडेट होते हैं उनको उनकी सीट से किस तरह से प्यार मिलता है मेरी जो है मेरी आगे क्या image बनेगी क्या personality बनेगी वो सारी मेरी इज़त जो है वो मंडी के लोगों के हाथ में है चाहे मैं जीत भी जाओं लेकिन फिर भी मैं किस से जीती हूँ और अगर मुझे काफी बड़े मार्जिन से जीत मेली तो मेरी एक अलग रुटवा होगा अलग पॉजिशन होगी मेरी सेंटर में और मेरी बात का एक अलग वैल्यू होगा तो ये सारी जो मेरी इज़त है मेरे भाई बेहन मेरे जितने भी यहां पे रिष्टत उन्होंने रखनी है मेरी इज़त देखो मैं यहां की बेटी हूँ मैं मुझे तो सारा भारत ही बहुत गर्वित हमेशा रहता है मुझे बहुत ही प्यार लोगों से हमेशा हर जगह से मिला है मैं चाहती हूँ कि जो मंडी की जनता है वो उन लोगों को जबाब दे जिन्होंने मंडी की बेटी बेहन के बारे में इतना अभधर टिपनी की मेरी जो है मेरी आगे क्या इमेज बनेगी क्या परस्नेलिटी बनेगी वो सारी मेरी इज़त जो है वो मंडी के लोगों के हाथ में है चाहे है मैं जीत भी जाओं लेकिन फिर भी मैं किस उससे जीती हूँ और अगर मुझे काफी बड़े मार्जिन से जीत मेली तो मेरी एक अलग रुतवा होगा एक अलग पोजिशन होगी मेरी आज जो है हमने अपने कैमपेन का शंकनात किया है और जैसा आप देख सकते हैं कि काफी भीड उमड़ी और काफी लोगों ने अपना समत्न दिया तो हम बहुत खोपफुल हैं देखो मैं यहां की बेटी हूँ मैं मुझे भारत हैं बहुत गरवित हमेशा रहता है मुझे बहुत ही प्यार लोगों से हमेशा हर जगह से मिला है तो इसमें कोई बहुत असमानिय बाद नहीं है कि मुझे लोगों ने यहां इतना प्यार दिया देखिए उनसे क्या उमीद की जा सकती है जब राहूल गांधी खुद कहते हैं कि मैं उस शक्ति को नश्ट करना चाहता हूँ, यह इस तरह कि स्पीचिस कौन हो उनको लिख के देता है, इस तरह कि बाते कैसे कर सकते हैं वो एक हिंदू राश्ट्र में, तो यह बहुत ही हर्ट करने वाली बाते हैं, और हम लोग जो है अब मैं चाहती हूँ कि जो मंडी की जनता है, वो उन लोगों को जवाब दे, जिन्होंने मंडी की बेटी बेहन के बारे में इतना अभधर टिपनी की, और वो देंगे, आप देखेंगे, और मेरी बात याद रखेंगे, कि उनको यहाँ से करारा जवाब मिलेगा, प्या मं जो मंडी के लोगों के हाथ में है, चाहे है मैं जीत भी जाओं लेकिन फिर भी मैं किस से जीती हूँ, और अगर मुझे काफी बड़े मार्जिन से जीत मेली, तो मेरी एक अलग रुटवा होगा, एक अलग पोजिशन होगी मेरी सेंटर में, और मेरी बात का एक अलग वैल् तो ये सारी चो मेरी इज़त है, मेरे भाई बेहन, मेरे जितने भी यहां पर रिश्टे था, उन्होंने रखनी है मेरी इज़त